আজি আমি কৰিম class 9 hindi chapter 10 चरैवेति। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो। क्वेश्चन नंबर 1, कवि ने चलते चलो का संदेश किसे दिया है? অৰ্থাৎ কবিয়ে খোজকাঢ়ি গৈ থকাৰ বাৰ্তা কাক দিছে? उत्तर, कवि ने मनुष्यों को चलते चलो का संदेश दिया है। অৰ্থাৎ কবিয়ে মানুহক খোজকাঢ়ি গৈ থকাৰ বাৰ্তা দিছে। क्वेश्चन नंबर 2, कवि ने वसुधा को रत्नमयी क्यों कहा है? অৰ্থাৎ কবিয়ে পৃথিৱীক ৰত্নময়ী বুলি কিয় কৈছে? उत्तर, कवि ने वसुधा को इसलिए रत्नमयी कहा है क्योंकि हमारी धरती अनेक रत्न मणि आदि पदार्थों से संपन्न है। অৰ্থাৎ কবিয়ে বসুন্ধৰাক এইকাৰণে ৰত্নময়ী কৈছে কাৰণ আমাৰ পৃথিৱী অনেক ৰত্ন মণি আদি পদাৰ্থৰ দ্বাৰা সম্পন্ন হৈ আছে। क्वेश्चन नंबर 3, कवि ने किस किस के साथ निरंतर चलने का संदेश दिया है? অৰ্থাৎ কবিয়ে কিহৰ কিহৰ লগত আগবাঢ়িবলৈ বাৰ্তা দিছে? उत्तर, कवि ने सूर्य, चंद्र, मेघ और नदियों के साथ निरंतर चलने का संदेश दिया है। অৰ্থাৎ কবিয়ে সূৰ্য, চন্দ্ৰ, ডাৱৰ আৰু নদীৰ লগত সদায় আগবাঢ়ি থকাৰ বাৰ্তা দিছে। क्वेश्चन नंबर 4, किन पंक्तियों में कवि ने मनुष्य की सामर्थ्य और अजेयता का उल्लेख किया है? অৰ্থাৎ কবিয়ে কোনটো শাৰীত মানুহৰ সামৰ্থ্য আৰু অজেয়তাৰ কথা উল্লেখ কৰিছে? उत्तर, आज तुम्हें मुक्ति मिली, कौन तुम्हें दास कहे, स्वामी तुम ऋतुओं के सवत के संग संग चलते चलो, मानव जिस ओर गया नगर बने, तीर्थ बने, तुमसे है कौन बड़ा। इन पंक्तियों में कवि ने मनुष्य की सामर्थ्य और अजेयता का उल्लेख किया है। অৰ্থাৎ উপৰোক্ত কবিতা ফাঁকিৰ জৰিয়তে কবিয়ে মানুহৰ সামৰ্থ্য আৰু অজেয়তাৰ কথা উল্লেখ কৰিছে। क्वेश्चन नंबर 5, निरंतर प्रयत्नशील मनुष्य को कौन कौन से सुख प्राप्त होते हैं? অৰ্থাৎ নিৰন্তৰ চেষ্টা কৰি থকা মানুহে কি কি সুখ পায়? उत्तर, निरंतर प्रयत्नशील मनुष्य को दासत्व से मुक्ति तथा भूमि का योगी होने का सुख प्राप्त होता है। অৰ্থাৎ নিৰন্তৰ চেষ্টা কৰি থকা মানুহে দাসত্বৰ পৰা মুক্তি তথা ভূমিৰ অধিকাৰী হোৱাৰ সুখ পায়। क्वेश्चन नंबर 6, रुकने को मरण कहना कहाँ तक उचित है? অৰ্থাৎ ৰৈ যোৱাক মৰণ বুলি কোৱা কথাষাৰ ক'ৰলৈকে উচিত? उत्तर, गति ही जीवन का दूसरा नाम है। सूर्य, चंद्र, मेघ, नदी आदि प्राकृतिक चीजों का भी अपना अपना गति है। इस गति के कारण आज सारा विश्व चल रहा है। अगर किसी की गति में रुकावट आ जाए तो सारे विश्व में हलचल मच जाएगा। अंततः गति में ही कार्य कारण का संबंध रहता है। यह विश्व इस कार्य कारण संबंध से चलते रहता है। यह बंद होने का मतलब है सारे सृष्टि का विनाश होना। अंततः रुकने को मरण कहना उचित है। क्वेश्चन नंबर 7, कवि ने मनुष्य को तुमसे है कौन बड़ा क्यों कहा है? उत्तर, कवि ने मनुष्य को तुमसे है कौन बड़ा कहकर मनुष्यों को अपने अपने कार्य में लगे रहने के लिए प्रोत्साहित किया है। कवि ने कहा है मनुष्य जिस स्थान पर गए हैं वहाँ ही तीर्थ का निर्माण हुआ है, नगर का निर्माण हुआ है। मनुष्य की तरह दूसरी ऐसी कोई जीव नहीं जो यह कर सकता है। मनुष्य सभी जीवों से श्रेष्ठ है। क्वेश्चन नंबर 8, युग के ही संग संग चलते चलो कथन का आशय स्पष्ट करो।
उत्तर, समय या युगों के साथ पैरों से पैर मिलाकर चलकर ही हम नई चीज़ों को धारण कर सकते हैं, नई चीज़ों का निर्माण भी कर सकते हैं। जिस प्रकार समय या नदी पीछे की ओर नहीं मुड़ता, उसी प्रकार हमें भी सदा आगे की ओर देखना चाहिए। पुराने सभी जीर्ण वस्त्रों को छोड़कर हमें नए वस्त्र को धारण करना चाहिए। हमें पृथ्वी के सुखों का भोग करना चाहिए, वरना हमारा जीवन असार्थक बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, नरेश मेहता आस्था और जागृति के कवि हैं, कविता के आधार पर सिद्ध करो। उत्तर, कवि नरेश मेहता जी आस्था और जागृति के कवि हैं। वे विश्व बंधुत्व, करुणा तथा समरसता के प्रति आस्थावान कवि हैं। कवि मेहता जी ने अपनी कविता के द्वारा मनुष्य को प्रगति की ओर चले जाने का आह्वान किया है। उन्होंने मनुष्यों को सूर्य की तरह शक्तिमान बनाकर मृत्यु पर मनुष्य की दासता पर स्वाधीनता की विजय साबित करने के लिए प्रोत्साहित किया है। कवि के मतानुसार मनुष्य सबसे बुद्धिमान प्राणी है, जो सारे विश्व को अपने वश में कर सकता है। मेघ नदी की तरह उन्होंने मनुष्यों को धरती में नई परिवर्तन लाने के लिए कर्म पर गहरा बल देने के साथ शक्ति और सुख भोग करने पर आस्था प्रकट की है। भाषा एवं व्याकरण ज्ञान। क्वेश्चन नंबर वन, निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक एक शब्द लिखो जो दूसरों के अधीन हो। उत्तर, पराधीन। क, जो दूसरों के उपकार को मानता हो। उत्तर, कृतज्ञ। ग, जो बच्चों को पढ़ाते हो। उत्तर, शिक्षक। घ, जो गीत की रचना करते हैं। उत्तर, गीतिकार। जो खेतीबाड़ी का काम करते हैं। उत्तर, कृषक। क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित समस्त पदों को विग्रह कर समास का नाम लिखो। पीताम्बर शब्द का विग्रह है पिता है अंबर जिसका, और समास का नाम है बहुव्रीहि समास। यथाशक्ति का विग्रह है शक्ति के अनुसार, समास का नाम है अव्ययीभाव समास। अजय का विग्रह है जिसे जीता ना जा सके, समास का नाम है अव्ययीभाव समास। धनी निर्धन विग्रह है धनी और निर्धन, समास का नाम है द्वंद्व समास। कमल नयन, कमल नयन का विग्रह है कमल जैसा नयन, समास का नाम है रूपक कर्मधारय समास। त्रिफला, त्रिफला शब्द का विग्रह है तीन फलों का समाहार, समास का नाम है द्विगु समास। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ लिखकर वाक्य बनाओ। अपना उल्लू सीधा करना अर्थात स्वार्थ पूर्ण करना। वाक्य, अनिल दुकान से अपना उल्लू सीधा करके सारे काम छोड़कर भाग गया। आंखों का तारा अर्थात प्यारा, मुन्ना अपने माँ के आंखों का तारा है। उन्नीस बीस का अंतर अर्थात सामान्य अंतर। प्रिया और प्रीति दोनों बहनें एक जैसे होने पर भी उनमें उन्नीस बीस का अंतर है। घी के दिए जलाना अर्थात पूजा करना। सानिया अपनी दुख दूर करने के लिए घी के दिए जलाती है। जान पर खेलना अर्थात कठिन काम के लिए कोशिश करना। देश की आज़ादी के लिए हम अपनी जान पर खेलेंगे। बाएं हाथ का खेल अर्थात अति सुगम। वाक्य है, ऐसे वाक्य लिखना मेरे लिए बाएं हाथ का खेल है।
Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah.